कौन सी टेलिकॉम कंपनी करेगी इंडिया में सबसे पहले अपना 5G नेटवर्क लॉंच आपको पता है कि जियो की तरफ से एजियम हो चुका है उसमें अनौसमेंट हो चुकी है 5G को लेकर कि वो इसी साल जो 5G है इंडिया में वो लॉंच करने वाले हैं और एटल की तरफ से हाली में काफी बड़ी जो अनौसमेंट है वो की गई थी उसमोनों ने बताया था कि वो इस एक महिले के अंदर जो 5G है वो लेकर आने वाले लॉंच करने वाले हैं तो कौंसी टली को वन कंपनिया ऑं पर सबसे बहुत अब क्योंकि यार 5G का इंतरा में बहुत दिंसे हैं लग बच दो शाल हो चुक है 5G 5G करने वाल है लेकिन 5G अभी तक लाञ्च नहीं हुआ है 5G स्पेक्ट्रम उख्शन वह वो चुका है जहां पर जीओ ने काफ़ी अच्छी पर्फोंच दी थी और ऐटल ने बिया दोस्तों काफ़ी अच्छी पर्फोंच यहां पर स्पेक्ट्रम उक्सिन में दी थी लेकिन लोगों को इंतजार है फाइब जी लॉंच होने का अब जियों का जो 39 अगस्त को एजियम होता उसमें कहा गया था कि जो फाइब जी है वो दिवाली पर लॉंच होने वाल है वो भी कुछ इक में सिटीज के अंदर जैसे कि चैन् इंडिया में सबसे पहले जो 5G वो एटल की तरफ से लॉंच होने वाले हैं कि एटल एटल ने अभी दो तीन दिन पहले ही जो अनौंस्मेंट हो कि यह उसमों ने कहा है कि आख सिरिफ जो 5G स्मार्टपोन है वो खरीद दिये हम जो 4G SIM होने वाले है उसी के अंदर आप इंडिया में वो सबसे पहले लॉंच होने वाला है लेकिन अगर एटल की तरफ से इंडिया में सबसे पहले 5G लॉंच होता है तो फिर यहां पर जियो को काफी ज्यादा नुक्सान को सकता है जो सब्स्राइबर हैं जियो के वो यहां पर एटल में जा सकते हैं तो जियो को आपर सोचना होगा एक बार की दिवाली के मोखे पर करेंगे या मतलब की एडिल से पहले लॉंच करेंगे लेकिन बहुत बड़ी टक्करोंने वाले डोनों त्रेलिकॉम कंपने के बीच 5G को लेकर सबसे बैले कौन लॉंच करेगा यह सबसे बड़ा सवाल है लेकिन इस सवाल